Begusarai में एक दर्दनाक हादसे में ट्रेन से गिरकर एक बुजुर्ग की मौत हो गई। ये हादसा Begusarai रेलवे स्टेशन पर हुआ। मृतक रामचरित्र भगत मुफसिल थाने के हेमरा निवासी है, जो तिलरथ जमालपुर पैसेंजर से अपने रिश्तेदार से मिलने जा रहा था। इसी दौरान ट्रेन पर चढ़ते वक्त उसका पैर फिसल गया। हादसे के मौके पर ही उसकी मौत हो गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है।
ये घटना गाड़ी में चढ़ते क्रम में हुआ है। चढ़ते क्रम में गिर गए हैं। इनका नाम राम रामचरित्र भगत है। इनका उम्र है पचासी साल। यह घटना आपको Begusarai रेलवे स्टेशन के सा, सामने हुआ है।
वहीं खगड़िया मुफसिल थाने के रहीमपुर गांव के पास नेशनल हाईवे 31 पर एक सड़क हादसा हो गया। इसमें एक तेज रफ्तार पिकअप वैन ने मुफसिल थाने के होमगार्ड जवान चलितर प्रसाद को कुचलने की कोशिश की। हालांकि प्रसाद किसी तरह छलांग लगाकर अपनी जान बचाने में सफल रहा, फिर भी इस हादसे में वो बुरी तरह जख्मी हो गया है। पुलिस को इस मामले की जांच करानी चाहिए कि चलितर प्रसाद के साथ हुए हादसे के पीछे कहीं कोई साजिश तो नहीं थी। Punjab Kesari Tv के लिए Begusarai से संतोष प्रसाद और खगड़िया से अमित कुमार झा की रिपोर्ट।